मध्यप्रदेश सरकार के निर्देश पर मंगलवार को सामाजिक न्याय विभाग ने जनपद पंचायत बागली परिसर में विकासखंड स्तरीय दिव्यांग शिविर का आयोजन किया गया।
जनपद अध्यक्ष श्रीमती निर्मला कंठाली, जनपद सी ई ओ अमित कुमार व्यास भी कार्यक्रम में मौजूद रहे, जिसमें चार सौ चौहत्तर से अधिक हितग्राहियों ने दिव्यांगता प्रमाण पत्र हेतु पंजीयन कराया। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने शिविर में दिव्यांगों का प्रशिक्षण कर आवेदन लिए, जिस पश्चात दिव्यांगता प्रमाण पत्र बनाकर पंचायत के माध्यम से सभी दिव्यांगों के घर तक पहुंचाए जाएंगे। जनपद सी ई ओ अमित कुमार व्यास ने बताया है कि सरकार की योजना के तहत दिव्यांगों को दिव्यांग प्रमाण पत्र बनाकर सरकार की योजना का लाभ दिलाना इस शिविर का उद्देश्य है। दिव्यांग प्रमाण पत्र बनते ही शासन की योजना अनुसार दिव्यांगों को सहायता राशि मिलना शुरू हो जाएगी। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
गया कितने क्या हितग्राही यहाँ पर पहुँचे और क्या है पूरा?
देखिए, सामाजिक न्याय विभाग के निर्देशानुसार इस आज पूरे ज़िले में अलग अलग तिथियों में दिव्यांग शिविर का आयोजन किया गया था। बागली विकासखंड का आयोजन आज दिनांक को रखा गया था। तो इस शिविर के आयोजन के उपरांत लगभग साढ़े चार सौ हितग्राही आज यहाँ बागली जनपद में पंजीकृत हुए हैं। इन हितग्राहियों को पूर्व में मेडिकल सर्टिफिकेट्स की आवश्यकता थी। उन अलग अलग डॉक्टर्स की टीम ने बैठ के आज मेडिकल सर्टिफिकेट्स इनके बनाए हैं। मेडिकल सर्टिफिकेट्स के आधार पर इनको शासन की विभिन्न योजनाओं का लाभ दिया जाएगा और उसी हमारा प्रयास यह है कि हम साथ साथ में इनका पेंशन स्वीकृति आदेश और अन्य जो लाभ दिव्यांगों को मिलते हैं वो भी इनको प्रदान करें।
कितने हितग्राही आज पहुँचे हैं शिविर में?
अभी अभी तक जो रिपोर्ट है उसमें चार सौ बत्तीस हितग्राहियों का पंजीयन हो चुका है और पंजीयन लगातार जारी है, तो संभवतः साढ़े चार सौ के लगभग हितग्राही पंजीकृत आज होने की संभावना है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।